नमस्कार स्वागत है आपका सक्षमकादमे की इस ओनलाइन प्लेटफॉर्म पे और आज हम उत्राखन से सम्मंदित कुछ बिसेश प्रश्णों पर चर्चा करेंगे और इसी करम में आपके पास जो पहला प्रश्ण है वह यह है पौडी में इबटसन कांड की घटना कब घट राइट आंसर हो जाएगा जुलाई 1930 तो जुलाई 1930 18 जुलाई 1930 में पौडी के कंडोलिया नाम अगस्थान में यह इबटसन कांड घटित होता है ठीक है इस समय कुमाओ की जो कमिशनर होते हैं कुमाओ कमिशनर होते हैं कुमाओ कमिशनर कमिशनर होते हैं वो एंसी इस्टिफ होते हैं कुमाओ कमिशनर एंसी इस्टिफ होते हैं उसके बाद जब यह कांड घटित होता है तो इस कांड में जो लोग थे उनको गिरपतार किया जाता है और उन गिरपतार लोगों की जो प पैर भी की जाती है हालांकि वह ज़्यादा सफल नहीं हो पाते हैं इस चीज़ में ठीक है इसके बाद जून 1930 मई नॉंबर 1930 और मई 1930 तो जो मई 1930 है इस समय क्या होता है दुगड़ा में दुगड़ा में ब्रिटिस गड़वाल का पहला राजनेतिक सम्मेलन होता है ठीक है नॉंबर 1930 में सरकार की कुछ जंगलात नीती होती है और इन नीतियों का बिरोध होता है नॉंबर 1930 में पुर्जोर बिरोध होता है ठीक है जून 1930 की अगर हम बात करें तो जून 1930 में लगभग 4 जून 1930 के आसपास हम देखते हैं कि जो अलमोडा का जो नंदा देवी प्रांगन है वहाँ पे एक जुलूस निकलता है और उन जुलीस में विदेसी उत्रों के बहिसकार का प्रतिग्या पत्र पड़ा जाता है ठीक है अगला प्रशन जो आपके पास है निमले खित में से किस कमिशनर के दुआरा सर्व पर्थम आपदा प्रबंदन का प्रियास किया गया इनमें से कौन से कमिशनर है जिनके दुआरा सर्व पर्थम आपदा प्रबंदन का प्रियास किया गया तो इसका जो सही आंसर होग वो होगा हैंडी रेम जे तो जो हैंडी रेम जे है कमिशनर की रूप में कमिशनर की रूप में इनका जो कारिकाल रहता है वो अठारसो चपन से अठारसो पिचासी तक रहता है ठीके यह इस छीतर की बहुत लोगप्रिय कमिशनर हुए थे इनके समय अठारसो सताओन की करांत का उत्राखन की चेत्र में, इस चेत्र में कोई विसेष प्रभाव देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि इस समय जो कमिशनर है, वो हेंडी टाइमजे है और यहां बहुत लोग प्रिय कमिस्नर हुए है और यहां पे ने रामजी भी कहा जाता है रामजी को रामजी भी कहा जाता है इसके अलावा इस रामजी के समय नैनिताल नैनिताल इसकूली सिक्षा केंदर के रूप में विक्सित हुआ था जो नैनिता में नैनिताल था वह इसकुली सिक्षा के केंदर की रूप में बिक्सित हुआ था रैमजे के दुआरा 1861 में जंगलाद बंदोबस्त भी करवाया गया था जंगलाद बंदोबस्त भी किया गया था इसी के दुआरा आपदा प्रबंधन के जो प्रियास किया गया था उसमें जो 1867 में एक कमेटी बनाई गयी थी और इस कमेटी का नाम था हिल साइड सेफटी कमेटी हिल साइड सेफटी कमेटी और यह कमेटी इसका गठन किया गया था नैनी ताल में इसके अलावा जो रैमजे थे इसने त्राइब हावर वाले छेतर के विकास में भी बहुत ध्यान दिया और इसकी लिए 1883 में तराइब हावर इंप्रूमेंट फंड के भी स्थापना की थी अगला प्रशन आप लोगों के सामने एकता बिष्ट मांसी जोसी और इसनेहराना का संबन किस खेल से है तो यह जो तीनों खिलाडी है इनका जो संबन है वो क्रिकेट से है और यह जो एकता बिष्ट है यह अलमोडा की ही निवासी है अलमोडा निवाशी है यह जो मांसी जोसी है यह रुड की निवाशी है और यह जो इसनेहराना है इनका संबन देहरादून जनपद से है और यह तीनों खिलाडी जो है वो क्रिकेट से संबन देता है इसके अलावा आप लोग कमेंट करके बत यहाँ किस खेल से संबंदित है और यहाँ किस जनपत की निवासी है या इनका संबंद किस जनपत से है यह आप कमेंट करके इसका आंसर देंगे प्रशन जो आप लोगों के सामने है वो है घाट प्येजलियोजना निमली खित में से किस नदी पर है तो इसका जो सही अंसर हो जाएगा यहाट प्येजलियोजना शर्यू नदी पर है सर्यू नदी बागिशूर के सर्मूल नामक स्थान से निकलती है और कुमाओ की यहाट सबसे पवित्र नदी है इस सर्यू नदी के तरफ पर बैजनात तीर्थ और बागिशूर नगर इस्तित है इसके अलावा जो सर्यू नदी है इसकी अगर हम प्रत्म सहाइक नदी के रूप में देखें तो इसकी जो प्रत्म सहाइक नदी है और बात में है काली नदी में मिल जाती है और काली नदी को सबसे जादा जो जलराशी देने वाली नदी है यह शर्यू अगला प्रशन आप लोगों के सामने है उत्राखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवन्स किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा यह यहां कत्यूरी वन्स उत्राखन का पर्थम एतिहासिक राजवन्स कहलाता है और इसे के साथ एक प्रशन और आता है कि उत्राखन का पर्थम राजनेतिक वन्स तो जो राजनेतिक होता है पर्थम राजनेतिक वो कुनिंद होता है कुनिंद वन्स और जो कत्यूरी होता है ये पर्थ पर्थम एतिहाशिक राजवन्स और पर्थम राजनेतिक राजवन्स कुणिंद राजवन्स को कहा जाता है। और इनका जो संबंध है वो मसूरी से है और जो विक्टर बनर जी है यह अभी नीता है अभी नीता है एक्टर है ठीक है और इन्हों ने जो मसूरी गोलिकांड हुआ था मसूरी गोलिकांड हुआ था। इसको वासिंग्टन पोस्ट में एक लेक लिखा था। विक्टर बनर जी ने मसूरी में जो मसूरी गोलिकांड हुआ था उस गोलिकांड से एक लेक लिखा था वासिंग्टन पोस्ट में इस परकार जो विक्टर बनर जी है यह उत्राखंड की जो आंदोलन है उसे विस्व अस्तर पर एक पैचान दिलाने के लिए इनको जाना जाता है ठीक है अगला प्रशन है जागिशुर मंदिर समों में सबसे बिशाल मंदिर कौन सा है जागिशुर जो मंदिर समों है इसमें सबसे बिशाल मंदिर बताना है तो इसमें सबसे बिशाल मंदिर होता है वह दिन देशुरा का मंदिर है और जो महा मिर्टियूंजे मंदिर है यह सबसे प्राचीन ठीक है जागिशुर मंदिर समों में सबसे बिशाल मंदिर की अगर बात की जाए तो दिन्देश्वारा का मंदिर है और सबसे प्राचीन मंदिर की अगर बात की जाए तो हो महामिर्टिउंजे का मंदिर है जो यह जागिश्वर मंदिर समू है यह 124 चोटे बड़े मंदिरों का समू है लेकिन वर्तमान में हम देखते हैं लगभग 24 मंदिरी हमें देखने को मिलते हैं ठीक है उसके बात इसके लावा यह जो जागिश्वर मंदिर है यह जटागंगा जटागंगा नदी की किनारे है जिटा गंगा नदी के किनारे है और देवदार के घने बिक्षों के अंदर यह जागिश्वर मंदिर समू हमें देखने को मिलते हैं इस जागिश्वर मंदिर जो 124 चोटे बड़े मंदिरों का समू था इनकी शैली क्या थी? यह मंदिर किस सैली में थे? यह आपको कमेंट करके इसका आंसर बताना है कि यह किस सैली में निर्मित थे? ठीक है उसके अलावा अगर हम बात करें जागिश्वर मंदिर की तो यहां से हमें दो कत्यूरी सासकों के द्वारा निर्मित मंदिर भी देखने को मिलते हैं इनमें एक निम्बर देव है इन्हों ने जागिश्वर में बिमान मंदिरों का निर्मान किया था और एक इस्ट देव गण है इन्हों ने जागिश्वर में लकुलीश, नवदुरगा, नटराज और महिशा मरदिनी मंदिरों का निर्मान किया था इसके अलावा हमें चंद सासक दीब चंद वो उसकी पत्नी का मूर्ती मिली है अगला प्रश्ण जो आप लोगों के सामने है वो है जागिश्वर मंदिर समू में सबसे बिसाल मंदिर कौन सा है जो जागिश्वर मंदिर समू है इसमें सबसे बिसाल मंदिर कौन सा है यह वताना है तो इसमें जो सबसे बिसाल मंदिर है वो दिन देश्वारा का मंदिर है और जो सबसे प्राचीन मंदीर है वह महा मिर्तियुन्जे का मंदीर है ठीक है जो जागिशुर मंदीर समू है ये 124 छोटे बड़े मंदीरों का समू है 124 छोटे बड़े मंदीरों का समू है यह जो मंदीर है यह जटा गंगा नदी की किनारे है जटा गंगा नदी के किनारे है ठीक है इसकी जो इन मंदिरों की जो शैली है यह मंदिर किन सैलीों में निर्मित है तो यह शैली आपको कमेंड करके आंसर में बतानी है कि जो जागिशुर मंदिर के जो जागिशुर मंदिर शमो है यहाँ पी जो मंदीर है वो किस सैली में निर्मित है तो यह आप कमेंट करके इसका अंसर बताओगे उसके अलावा जो जागिश्रूर मंदीर है यहाँ से दो कत्यूरी राजा एक निमबर देब और एक इष्ट देब गर्ण निमबर देब और इष्ट देबगर्ण दो राजाओं का हमें उलेक मिलता है यह निमबर देब यहाँ पे विमान मंदिरों का निर्मान करवाता है ठीक है अगला प्रशन जो आप लोगों के पास है हिडिमबा देबी मंदिर किस जनपद में इस्तिथ है हिडिमबा देवी मंदिर किस जनपद में इस्तित है तो इसका जो आंसर हो जाएगा हिडिमबा देवी मंदिर यहाँ चमपावत में इस्तित है हिडिमबा देवी मंदिर चमपाउत में इस्तित है अगर हम हिडिमबा प्रवत की बात करें तो यहां नैनिताल में इस्तित है हिडिमबा प्रवत हिडिमबा प्रवत आपका नैनिताल में और हिडिमबा देवी मंदिर यहां आपका चमपाउजनपत में है अगला प्रशन जो आप लोगों के सामने है वह है जौनसार बावर एक सांस्कृतिक आर्थिक एम सामाजी कद्धियन किसकी पुस्तक है तो यह जो पुस्तक है यह पुस्तक है रदन सिंग जौनसारी की इनकी यह पुस्तक है और यहां पे जो पंडित सिवराम है इनकी एक तर्वाजी का द्यान है ये रतन सिंघ्ज ऑन्सारी की पंस्तक है अगला प्रशन आप पर लोगों के सामने है उत्राकंड है नाहिन वर्तमान में जो हमारे मुख्य सचीव है यह हमें बताना है तो इन में जो हमारे मुख्य सचीव अभी वर्तमान में है वो है राधा रत्यूडी राधा रत्यूडी उत्राखंड में 18 मुख्य सचीव है और उत्राखंड की उत्राखंड की प्रथम महिला मुख्य सचीव है इसके बाद अगर हम देखें कुशुम कंडवाल तो जो कुशुम कंडवाल है यह महिला आयोग की अद्धिक्च है महिला आयोग उत्राखंड राज्य महिला आयोग की जो अस्थापना होती है वह दोजार तेरा में होती है और श्रीमती संतोष चवान उत्राखंड राज्य महिला आयोग की पहली अद्धिक्च होती है और वर्तमान में जो अद्धिक्च महिला आयोग की वो कुशुम कंडवाल है और जो महिला आयोग की जो अस्थापना होती है वो दोजार तेरा में होती है इसके अलावा हमारे पास रितु बहारी है रितु बहारी है हमारी मुख्य नियायदीश है और उत्राखंड की पर्थम महिला मुख्य नियायदीश भी रितु बहारी है मुख्य महिला नियायदीश जो रितु बहारी है ये उत्राखंड की मुख्य नियायदीश है और महिला ये पहली महिला है जो उत्राखंड की मुख्य नियायदीश अभी बनी है ठीक है इससे पहले विपिन सांगी थे विपिन सांगी के स्थान पर अभी रितु बहारी उत् अद्यक्षे और रितु खंड्यूडी भी पहली महिला अद्यक्षे उत्राखन की इतियाश में पहली महिला बिधान सबा अद्यक्ष बिधान श्रभा अद्यक्ष पहली महिला बिधान सबा अद्यक्षे आपको कमेंट करके बताना है कि पर्थम विदानसबा देख्च कौन थे और अंतरिम सरकार में कौन थे और निर्वाजी सरकार में पर्थम विदानसबा देख्च कौन थे ये आपको कमेंट करके बताना है अगला प्रशन हमारे पास है गोर्खा सासन में जागरिया और धाकरिया क्या थे गोर्खा सासन में जो जागरिया और धाकरिया जो थे यह शैनिक थे इन जागरिया को जागचा भी कहा जाता है जागचा भी कहा जाता है जब सैनिक सेवा रत रहता है तो उसे जागरिया कहा जाता है एक वर्स के बाद इन्हें लगबग दो वर्स के लिए इन्हें शेवा निवर्ट किया जाता है तथा दो वर्स के लिए इन्हें सेना में नहीं लिया जाता है तो जब इन्हें सेवा में नहीं लिया जाता है तब इन्हें धाकरिया कहा जाता है धाकरिया कहा जाता है लेकिन अगर आपातकाल की इस्तिती में इन धाकरिया शेनिकों को पुना सेना में बुला लिया जाता था या रख लिया जाता था इसके अलावा जो गुर्खा सेना थी गुर्खा सेना के लिए कैप्टेन हीर सी इन सेनिकों की परसंसा करते हैं और कैप्टेन हीर सी कहते हैं जो गुर्खा सेनिक होते हैं बहुत बीर होते हैं निडर होते हैं शत्रों की परवा नहीं करते हैं और हमेशा परशन रहते हैं यह क गोर्खा जो सेना थी वो भूत अनुशासनात्मक सेना थी इसलिए इस सेना को योरोपियन प्रकार की सेना भी कहा जाता है क्योंकि यह बहुत अनुशासन इनमें भूत अधीक था ठीक है मौर्निंग प्रेड हो गे रहा यह सब भी इनमें होता था अगला प्रशन आप लोगों के सामने है 1922 में हल्दवानी में सर्वोदे आंदोलन का आयूजन किसने किया था तो इसका जो राइट अंसर होगा वो होगा शरला बहन सरला बहन ने हल्दवानी में 1922 में सर्वोदे आंदोलन का आयूजन किया था इसी सरला बहन से प्रभावी तोकर या अपना प्रेड़ना सुरूत मान कर तुलसी देवी ने 1952 में ही कताई कताई बुनाई केंद्र की अस्थापना की थी और इह तुलसी देवी महिलाओं को स्वालम भी बनाने के लिए इस कताई बुनाई केंद्र की अस्थापना करती है 1952 में और ये तुलसी देवी पिथुरागट की रहती है और भोटिया जंजाती से संबंदित रहती है और इस सरला बहन को ये अपना प्रेड़ना सुरुत मानती है सरला बहन इसके बारे में अगर देखें तो ये लगबग 1932 में भारत आई थी और गांदी जी गांदी जी इसे अलमोडा भीजते है स्वास्ति उप्चार के लिए से अलमोडा भीजते है और बाद में अलमोडा में यह लक्षमी आश्रम की भी अस्थापना करती है लक्षमी आश्रम की अस्थापना करती है लक्षमी आश्रम की अस्थापना करती है इसके अलावा जो ये शरला बहन है इनकी परियावरण से सम्बंदित एक रचना है शनक्छन और विनाश शनक्छन और विनाश शनक्छन और विनाश इनकी यह पुस्तक परियावरण से संबन दिते हैं लक्छी में आश्रम के स्थापना करती है 1932 में गांदी जी यहां बेजते हैं और यह सबसे पहले पहुंस दिक कौशानी में लक्षी में आश्रम के स्थापना करती है अगला प्रशना है आप लोगों के सामने है कि 1922 में हल्दवानी में सर्भूध रांदूलन का आयोजन किस ने किया था तो इसका जो श़यह आंसर होगा इनमें जो 1922 में सर्वुदाय अंदुलन हुआ था हजवानी में उसकी जो आयोजग थी वह ये शरला देवी थी ठीक है शरला देवी 1932 में भारत आई थी गांदी जी ने इने अल्मोडा भीजा था गांदी जी ने इने अल्मोडा भीजा था बाद में यहीं यह लक्षमी आश्रम किस्ता अपना करती है लक्षमी आश्रम लक्षमी आश्रम किस्ता अपना करती है इसके बाद जो यह सरला बहन होती है इनकी एक पुस्तक है जो परियावरन से संबन देते है शनक्छन शनक्छन और बिनाश सरक्षन और बिनास इनकी एक पुस्तक है जो की परियावरण से संबन्दित है इसी सरला बेहन को तुलसी देवी अपना प्रेणा सुरोत मानती थी और इनहीं को प्रेणा सुरोत मानके इस तुलसी देवी ने 1952 में कताई बुनाई केंद्र की अस्थापना के थी और जो तुलसी देवी थी ये पिथोरा गड़ के थी और भोटिया जन जाते से शंबन्दित थी उसके बाद हमारे पास जो हीरा देवी है हीरा देवी ने नायक जाती थी नायक जाते की महिलाओं का प्रतिन्दित तो किया था 1723 संग्राम में इसके अलावा इसने नायक जाती के शिक्छा के लिए भी अंदुलन किया उनके सिक्छा के लिए इश्कोलोगिरा भी इसी हीरा देवी ने खोले थे अगला प्रशन है रमान उच्छो का आयोजन किस जनपद में किया जाता है जो रमानोत्सव है इसका आयूजन किस जन्पत में किया जाता है तो इस रमानोत्सव का आयूजन चमोली जन्पत में किया जाता है और चमोली में जूशी मठ में जूशी मठ में इसका आयूजन किया जाता है सलूर डुंगरी गाओं में इस रमानुसों का आयूजन किया जाता है परती वर्स अप्रेल माह में इसका आयूजन होता है इसमें मुखोटा निर्तिय होता है मुखोटा निर्तिय होता है और यह जो निर्तिय होता है वो मूख समवाद होता है जो यह रमानुसों है इसे जो विस्व अस्तर पर पहचान दिलाई थी वह डॉक्टर कुशाल सिंग भंडारी ने दिलाई और इस रमानुसों को योनेसको द्वारा दो अक्टूबर 2009 को विश्व धरोवर घूशित किया गया था और इसे जो पहचान दिलाई थी वो डॉक्टर कुशाल सिंग भंडारी ने दिलाई थी विश्व अस्तर पर अगला प्रशन हमारे पास है उत्राखन राज्यगीत चैन समीती राज्यगीत चैन समीती के अधिक्ष कौन थे ठीक है जो राज्यगीत था हमारा उत्राखन उसके जो चैन समीती के अधिक्ष थे वो लक्षमन सिंग वटोई थे नरिंदर सिंग नेगी और अनुराधा निर अनुराधा निराला नहीं यह गीत गाया था ठीक है लक्षमर्ण सिम्बटोई इस समीति के अद्दिक्स थे उसके बाद जो भंडारी समीति है भंडारी समीति इसका सम्मन ढोल वादियंत्र का चैन ठीक है जो हमारा राज्य वादियंत्र है ढोल उस राज्य वादियंत्र के लिए एक समीति बनाए गई थी उसके चैन के लिए एक समीति बनाए गई थी और वह समीति थी स्री भंडारी समीति और इस समीति की सिपारिश पर ढोल को राज्य का वादिय अंत्र घुशित किया गया था जो उत्तम दास है यह राज्य में एक मात्र एक मात्र धूल सागर के ग्याता है एक मात्र धूल सागर के ग्याता है उत्तम सिंग अगला प्रशन आप लोगों के सामने है बीर भड लोदी रिखोला मादव सिंग भंडारी किस पंवार सासक के सेन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो महिपती सहा हो जाएगा यह दिपी यह जो माधव सिंग भंडारी थे इन्होंने महिपती सहा के अलावा रानी करणावती और प्रिथवी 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 हुए छोटा चेन यूद में इसकी मादव सिंग भंडारी की मिर्त्यू हो जाती है महीपती साहा इसकी जो शेनापती थे लोधी रिखॉल और मादव सिंग भंडारी यह महीपती शाहा सबसे अधिक उम्र में शाशक बना था इसने दापा पर तीन बार आक्रमन किया या तीन अभियान किये तीन अभियान किये दापा पर तीन अभियान के बाद मौला राम ने इसे महा परचंड भुजदंड की उपा दी तीन बार दापा अभियान करने के बाद और इसकी जो शेनापती थे लोधी रिखुला और मादव सिंग भंडारी थे ठीक है बाद में मादव सिंग भंडारी करना होती है प्रितवी प्रितिशाह को भी अपनी शेवाएं देते हैं अगला प्रशन जो आप लोगों के सामने है शोलसो दो में बागेशुर में बागनात मंदीर का जीर्णोधार किस चंद सासक ने किया था तो जो बागेशुर में बागनात मंदीर है इसका जो जीर्णोधार किया था वह चंद शाशक लक्षमी चंद ने किया था ठीक है लक्षमी चंद्ने किया था है और इसी चंद्सासक के समकालिन गड़वाल में मानसाह था मानसाह था जिस पर इसने आठ बार आक्रमन किया था आठ बार आक्रमन किया था और इस आठ बार में जो साथवां आक्रमन था पैनोगड का आक्रमन इसी पैनोगड के आक्रमन में इसका नाम लखुली बिराली पड़ता है ठीक है इसके अलावा ये जो लक्षमी चंदस था इसके समय हमें दो कचरिया देखने को मिलती है और ये दो कचरिया है न्याय वली और विष्टा वली नामक दो कचरिया हमें लक्षमी चंद के समय देखने को मिलती है अगला प्रशन आप लोगों के सामने राजमी हिमाले संग्राले कहां इस्तित है तो जो राजमी हिमाले संग्राले है हिमाल लयन संग्राले है यह उत्तरकाशी में इस्तित है और उत्तरकाशी में भी एका है निम कैमपश में निम कैमपश में है इसकी जो अस्थापना होती है निम कैमपश में 1965 में होती है और इसी से सम्दित एक हमारे पास दो सा संग्रालय आजाता है नेनिताल में कुमाव विश्र विद्याले के परिसर में है नेनिताल में जिसकी इस्तापना 1987 में होती है और यह है हिमाललय हिमाललय शंГ्रहाले शंग्राले ठीके इसके अलावा एक जडिबुटी संग्राले पियाता है जड़ी बूटी शंग्राले और यह जो जड़ी बूटी संग्राले है यह हरीद्वार में है इसके लावा एक संग्राले और है पंडित गोविन बलब पंत राज के शंग्राले यह शंग्राले कहां है यह आप कमेंड करके इसका आंसर दे अगला प्रश्ण है मनीला का मेला किस जन्पत में आयुजित होता है तो जो मनीला का मेला है ये अलमोडा में आयुजित होता है अलमोडा में रानी खेत में शल्ट नामकस्थान में सल्टन आमकस्थान में मनिला देवी मंदिर है मनिला देवी मंदिर है और इस मनिला देवी मंदिर में इसका आयोजन होता है मनिला मेले का आयोजन होता है और जो ये मनिला देवी मंदिर है इसका निर्मान आठवी नौई सताब्दी में कत्यूरी शास्कों के द्वारा किया गया था इसके अलावा अल्मोडा में शोमनात का मेला गणनात मेला बगवाली पोकर स्याल दे विखोती मेला आदी लगते हैं अगर हम चमपावत की बात करें तो यहां पे कालसन मेला सूर्य शष्टी मेला और लड़ी धुरा मेला आदी मेलों का आयूजन किया जाता है अगला प्रशन आप लोगों के सामने है राज्य में स्याम हेल्पलाइन नंबर का शुभारम कव हुआ था राज्य में CM help line number का शुभारम कब हुआ था तो जो CM help line number है यह help line number है 1905 और इस नमबर का जो शुभारम हुआ था वो हुआ था फरवरी 2019 में और 23 फरवरी 23 फरवरी 2019 को 2019 को इस CM help line number का शुभारम होता है इसका उदिगाटन होता है इसका जो उद्दिश्य रहता है कि जो नागरिक है नागरिकों की जो समस्या है उन समस्याओं का तुरित निप्टारा हो सकी इसलिए 2019 में सरकार द्वारा इस CM Help Line Number का शुवारंब किया जाता है अगला प्रशन आप लोगों के पास है कत्यूरी काल में खनीजों से संबंदित भूमी थी ठीक है कत्यूरी काल में भूमी को चार भागों में विवाजित किया गया था उसमें जो प्रशन है कि खनीजों से संबंदित कौन सी भूमी है तो जो खनीजों से संबंदित भूमी हो निवासस्तान के आसपास की भूमी होती थी, ठीक है, उसके अलावा जो बृती होती थी, यह निजी भूमी होती थी, ठीक है, और जो पलिका होती थी, गाउं की भूमी होती थी, जो पलिका होती थी, गाउं की भूमी होती थी, जो पलिका होती थी, गाउं की भूमी होती थी, बिर्ति निजी भूमी होती थी शरण आसपास की भूमी होती थी और जो कार्मान्त होती थी यहां खनी संसादनों से संबंदित भूमी होती थी